खादिक रामो द्योग ने हर साल की तरह इस साल भी साल 2017 का कैलेंडर जारी कर दिया है लेकिन इस बार कैलेंडर में कुछ ऐसा किया गया है जो किसी के गले नहीं उतर रहा दरसल खादी ग्राम उद्योग हर साल अपना केलेंडर जारे करता है जिसमें राश्रुपिता महात्मा गांधी की तस्वीर होती है लेकिन इस बार गांधी जी की तस्वीर गायब है और उनकी जगहा पीम नरेंद्र मूधी की तस्वीर केलेंडर में चस्पा है केलंडर में पीम मूधी चर्खा चलाते हुई दिखाई दे रहे हैं इस तस्वीर पर अव्विवात खड़ा हो गया है शिफसेना समेद कई विपक्षिदलों ने इसके निंदा की है क्योंकि खादिक राम उद्योग के केलंडर का इतिहास बताता है कि अब तक इसके केलंडर में राश्रुपिता महात्मा गांधी की तस्वीर रहती ही थी जो चर्खा चलाते और सूत कातते हुए दिखाई पड़ते थे लेकिन इस बार केलंडर पर पीम नरेंदर मूधी की तस्वीर दिखाई पड़ रही है राशुपिता महात्मा गांधी के परपोते तुशार गांधी ने इस तस्वीर को लेकर सरकार पर निशाना साधा है उन्होंने कहा कि इस सरकार को गलतिया करने में महारत हासिल है उनका कहना है कि गांधी जी का चर्खा गरीब लोगों की कमाई का स्त्रोत था और यह उत्पादन का जरिया था लेकिन अब यह तस्वीर खिचवाने का फैशन बन गया है वहीं दिली के सियम अर्विन के जीवान ने भी ट्वीट कर मूदी सरकार पर तंस कस्ते हुए कहा गांधी बनने के लिए कहीं जन्मों की तपस्या करनी पड़ती है चर्खा कातने की एक्टिंग करने से कोई गांधी नहीं बन जाता बलकि उपहास का पात्र बनता है वह इन सब के बीच ग्राम उद्योग के चेर्मिन विने कुमार सकसेना का कहना है कि एक कोई नई बात नहीं है क्योंकि ऐसा पहले भी होता रहा है उन्हेंने कहा कि मोदी खादी ग्राम उद्योग के ब्रांट अमबेजिडर है और खादी के प्रती उन्होंने दुनिया भर के लोगों का ध्यान दिलाया है तो अब खादी ग्रामो द्योग के कैलेंडर में पीम मोधी की तस्वीर को लेकर विवाद शुरू हो गया है आरोब प्रतियारोब का दौर जारी है ऐसे मैं देखना होगा कि ये विवाद अब क्या मोड लेगा देखते रहे डी बिलाइव